दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं एक बेहतरीन से प्लान के, जैसा कि स्क्रीन पर देख रहे होंगे, इस मॉडल को डिस्कस करेंगे। इसका साइज़ है ट्वेंटी क्रॉस फिफ्टी, बीस बाई पचास फुट में पूरा मॉडल मैंने क्रिएट किया हुआ है, जिसमें एक बेहतरीन सी car parking, two three bedrooms और आपका ग्रीन एरिया भी आगे को मिलता है, बालकनी भी मिलती है। सारा डिटेल यहाँ पर मैंने ग्राउंड और फर्स्ट और सेकेंड फ्लोर क्रिएट की है। ये मॉडल का जो एलिवेशन है वो भी आप देख सकते हैं, एक बेहतरीन सा मॉडल है जिसमें मैंने ग्रिल इस्तेमाल की है जो कि आपकी ग्लास की ग्रिल है। तो इसी मॉडल को पूरा प्रॉपर तरीके से आज हम डिस्कस करने वाले हैं आपके सामने। तो सबसे पहले बता दूं कि थ्री साइड क्लोज्ड घर है, तीनों साइड से आपका बंद है, सिर्फ फ्रंट से ही आपका ये घर ओपन है, उसी में पूरा ये ओवरऑल मॉडल मैंने क्रिएट कर रखा है। तो चलो इसी मॉडल को डिस्कस करते हैं। उससे पहले अगर आपने अभी तक स्मॉल हाउस प्लान को सब्सक्राइब नहीं किया दोस्तों ज़रूर कर लें, साथ साथ बेल आइकन जरूर दबा दें, क्योंकि स्मॉल हाउस प्लान पर आपको लगातार अपडेटेड वीडियो मिलते हैं, नए नए मॉडल्स मिलते हैं, एक नया आइडिया मिलता है घर बनवाने का। आप जब भी घर बनवाएं तो एक बार स्मॉल हाउस प्लान को जरूर विजिट करें। तो सबसे पहले इसे जूम करके आपको दिखाना चाहूँगा कि कैसा इसका रियलिस्टिक व्यू है। ये देखिए मैंने जूम किया तो आपको चीज़ें समझ में आ रही होंगी, इसकी ग्रिल कैसी है, इसका डिज़ाइन कैसा वगैरह, रूफ वगैरह सब कुछ आपको सारी डिटेल दिख रही होगी। वहीं बात करते हैं इसके फर्स्ट फ्लोर की। ये दोस्तों इसका फर्स्ट फ्लोर है, मैं आपको समझाने की कोशिश करता हूँ। ये इसका मेन डोर है जहाँ से आपकी कार पार्किंग होगी। साइड में मैंने एक डोर और दिया है जिससे आप ही केवल पार्क कर पाएँ। अगर आपको कार पार्किंग नहीं करनी है तो आपको ये वाला डोर नहीं ओपन करना पड़ेगा, ये वाले डोर से ही आप काम चला लेंगे, इससे आप एंट्री कर जाएंगे। ये डिजाइनिंग के पर्पज़ से ब्लैक के कलर का स्क्वायर बना है, ये आपके पिलर है। और ये देखिएगा आप एंट्री करते हैं मेन डोर से तो सबसे पहले आपको ये पूरा यहाँ से यहाँ तक कार पार्किंग का स्पेस मिलता है, जैसे लगभग की 25 फीट। उस 25 फीट में यहाँ से आपकी स्टेयर्स चढ़ना स्टार्ट हुई है, बाहर की तरफ भी आती हैं, इसी के नीचे आपकी कार पार्किंग हो जाएगी। ये आपका ग्रिल के लिए मैंने ये देखिए फर्स्ट फ्लोर की कुछ चीज़ें हैं जो ग्रिल आपको दिख रही है वो फर्स्ट फ्लोर की है, अभी मैं बताऊंगा। मैं बात करें इधर की तो इधर आपको लगभग 7 फीट का स्पेस इधर मिलता है, आप बाइक पार्किंग वगैरह कर सकते हैं, ग्रीन एरिया का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। ये आपका विंडो है, फ्रंट में एक बेडरूम है उसके वेंटिलेशन के लिए, और ये डिजाइनिंग के पर्पज़ से दोनों चीज़ें क्रिएट की गई हैं। जैसे आप कार पार्किंग वाले एरिया में आते हैं तो यहाँ से आपका ये गेस्ट रूम को आप एक्सेस करने के लिए मैंने डोर दिया है, और ये आपका पीछे बड़ा सा लेट एंड बाथ क्रिएट कर रखा है मैंने जस्ट इसके, और इसका जो एक्सेस दिया है वो आपको गैलरी से दिया है। वहीं बात करें अगर हम यहाँ किसी तो ये आपका एक डाइनिंग हॉल या आंगन आप बोल सकते हैं, आपको ये देखने को मिलता है। और इसके बाद अगर हम सबसे पीछे जाते हैं तो आपको दो बेडरूम्स मिलते हैं और दोनों बेडरूम में अलग-अलग डोर और विंडो मिलता है। वहीं बात करें इसका, इस वाले ब्लॉक का, तो ये आपका किचन एरिया है जो कि फ्रंट से आपका प्रॉपर वेंटिलेटेड है, प्रॉपर आपका यहाँ पर विंडो दिया हुआ है और अंदर से डोर दिया हुआ है।
अगर आप पूजा घर बनाना चाहते हैं तो आप इस वाले एरिया को पूजा घर बना सकते हैं, जो कि मैंने अटैच्ड कर दिया इस वाले बेडरूम से, या आप इसे लेट एंड बाथ भी अटैच्ड बना सकते हैं, वो आपकी रिक्वायरमेंट पर डिपेंड करता है आप क्या चाहते हैं। तो आपको तीन बेडरूम मिलते हैं, पहला गेस्ट रूम, दो रेस्ट रूम और साथ साथ एक आपको डाइनिंग हॉल, जहाँ पर आपको बीच में आँगन भी आप रख सकते हैं, और ये आपकी स्टेयर्स। तो ओवरऑल आपको बेहतरीन सा model with car parking green area के साथ देखने को मिलता है। ये देखिए मैं मैक्सिमम जूम करता हूँ, इससे आपको और इसकी रियलिस्टिक व्यू समझ में आ जाए। अब दोस्तों बात करते हैं इसके फर्स्ट फ्लोर की। तो आप देख पा रहे हैं ये आपका फर्स्ट फ्लोर है और जैसे आप यहाँ पर जाते हैं तो आप जीने से जैसे ऊपर आएंगे तो आपका ये वाला एरिया थोड़ा सा कम हो जाएगा, क्योंकि नीचे मैंने जो सात फीट छोड़ा था कार पार्किंग के लिए, ग्रीन एरिया के लिए, वो आपका यहाँ पर कम हो जाता है। तो लगभग ये आपका पूरा अगर ओवरऑल हम बात करें पचास में सात माइनस करिएगा तो फोर्टी थ्री फीट में आपकी लंबाई बचती है, जिसमें कि बिल्कुल मॉडल जैसा नीचे बना था सेम ही है, क्योंकि दोनों वही बेडरूम्स, वही आपका किचन, वही आपका पूजा घर। और यहाँ की बात करें तो ये आपका जो गेस्ट रूम नीचे था वो सिमिलर गेस्ट रूम और ये आपका लेट एंड बाथ बड़ा सा एरिया निकल आता है। ये आपकी बालकनी हो जाएगी। आप यहाँ पर आसानी से ग्रिल जो मैं इस्तेमाल की है ये आप देख सकते हैं, ग्लास का ग्रिल है दोनों तरफ, और ये यहाँ पर विंडो है वेंटिलेशन के लिए। और आपको छोटा सा यहाँ पर मैंने छज्जा भी दिया लगभग दो फीट का, जिसमें आप बालकनी एज ए बालकनी इस्तेमाल कर पाएंगे। और ये जो आपके डिज़ाइन देख रहे हैं रेड कलर का दोस्तों, आप रेड कलर का देख रहे हैं, ये दोस्तों डिजाइनिंग के पर्पज़ से चीज़ें मैंने क्रिएट कर रखी है। ये बीम वगैरह है, आप देख पा रहे होंगे। वहीं लास्ट फ्लोर की बात करें तो आपको स्टेयर्स को ढकने के लिए गुमटी और ये छत, ओवरऑल ये पूरा मॉडल बनकर रेडी हो जाता है आपका बीस बाई पचास फीट में। बहुत ही बेहतरीन पार्किंग के साथ घर बना हुआ है, डिज़ाइन भी बहुत ही अच्छी है। तो अगर आप इस मॉडल को सिलेक्ट करते हैं और इसका टी टू डी प्लान चाहता है तो वो हमारी एक पेड सर्विस होगी, आपको उसके लिए कुछ पे करना होगा। उसके लिए मेरा नंबर डिस्क्रिप्शन में है, व्हाट्सअप नंबर है, हमें कांटेक्ट करिएगा तो इसका मैं पूरा टू डी प्लान आपको दे दूंगा और आप उसे देखकर बनवा सकते हैं। ये फ्री ऑफ कॉस्ट है। इसका थ्री डी प्लान जो आप देख रहे होंगे वीडियो में, इसका टू डी प्लान हमारा पेड होगा। उसके लिए आप हमें व्हाट्सएप पर कॉन्टैक्ट करना होगा और आप हमें वहाँ पर कॉन्टैक्ट करूँगा, मैं आपको उसका प्राइस बता दूंगा और आप उसे ले सकते हैं और अपना बेहतरीन सा मॉडल जैसा कि आपने देखा ये बना सकते हैं। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर जरूर कर दें। कोई भी डाउट है तो comment सेक्शन में पूछ सकते हैं और अभी तक आपने Small House Plan को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जरूर कर लें। Thanks for watching.